दर्शे को सबसे पहले हम बात करते हैं आज के दिन के पंचांग की आज दिनांग के 18 नौंबर सन 2023 विक्रम समद 2080 चल रहा है कार्तिक मास है शुकल पक्ष है शरद रितू है तिथी आज की पंचमी है और आज का वार है शनिवार आज पांडव ज्यान पंचमी है जिसे में व्रद्धी होती है आज के नक्षत्र की बात करें तो उत्तर शाड़ा नक्षत्र रातरी बारा बच्के 7 मिनट तक रहेगा आगे श्रवण नक्षत्र है योग गंड है और योग की द्रश्टी से लौकिक कार्यों के लिए आज का दिन शुब नहीं है करन बालव है सुबह 9 से 10 बच के 30 मिनट के बीच रहेगा इसे पूरी तरीके से टाल दीजेगा इसमें कोई शुब कारें नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए अब इजित मुरत आज 11 बच के 50 मिनट से दौपेर 12 बच के 33 मिनट के बीच है दिन में चार बार दु आज का दिशा शूल दर्श को पूर्व दिशा में तो पहली कोशिश तो यही रहे कि पूर्व दिशा की यात्रा को आप टाल दें लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी है अनिवार यात्रा है तो इसका परिहार करें परिहार बहुत सरल है पूर्व की और मुकी जे थोड़ा सा अद्रक या उड़त के दाने खाकर पहले पांच कदम पीछे चलें और जब यह प्रक्रिया आप करें तो अपने हर्दे में अपने इस्ट या भगवाई श्री राम का ध्यान करें उनसे प्राथना करें और फिर पूर्व दिशा की यात्रा करें ऐसा करेंगे यात्रा मंगल में रहेगी सुरक्षित रहेगी शुब रहेगी और किसी प्रकार का कोई संकट नहीं आएगा आज का शुब समय दर्शे को यानि आज की दिन का सदुप्यों करने का जो समय है वो है सुबह 8 बच के 10 मिनट से सुबह 9 बजे तक फिर दौपेर 12 बच के 30 मिनट से दौपेर ब राशी में प्रवेश कर जाएंगे जिससे आज काई दिन सभी 12 राशियों के लिए कुछ प्रकार रहने वाला है सबसे पहले बात करते मेश राशी की तो मेश राशी वाले मानसिक शान्ति का नुभव करेंगे प्रसन चित रहेंगे वहीं व्रश राशी वाले भागे का बाद शांत हो जाएंगे वहीं तर राशी वाले को किसी पुराने लेंदेन में धन वापस आने के योग बन रहे हैं ऐसे ही कन्या राशी वालों के लिए आर्थिक लाब का दिन है साथ ही साथ चात्र चात्राएं बहुती प्रसंद रहेंगे आज और तुला राशी वाले अपने करियर में बढ़ेंगे आगे राजनीती से जुड़े लोगों के लिए अच्छा दिन है लेकिन घर में रहेगी अशान्ती वहीं व्रश्चिक राशी वाले भाग्ये का साथ पाएंगे और आज रहेंगे बहुत ज़्यादा क्रेटिव वहीं धनु राशी वाले आज गले के इंफेक्शन का शिकार हो सकते हैं और आर्थिक लाब लेकिन आज आज आपको संभव है मकर राशी वालों का पाटनर से बनेगा अच्छा संबन्ध लेकिन आज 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 भावनात्म करूप से काफी कमजूर पाएंगे इस खुद को ऐसे ही कुम राशी वाले आज किसी को पैसे ना दे उधार और व्यापार में रहें बहुत ज़्यादा सावधान क्योंकि धुका मिलने के चांसस बन रहा हैं और मेन राशी वाले पाएंगे आज बहुत सुंदर सला किसी से और जीवन में बढ़ेंगे आगे दर्शोग्वाश स्वभाग्य पंचंप्य का त्योहार है जीवन में बहतर और सुखी, सुन्दर जीवन का सूत्र सभी की इच्छा रहती है, सभी की चाहत रहती है, इसलिए हर व्यक्ति को कारिशेत्र के साथ साथ पारिवारिक सुख समरिद्धी की कामना भी करनी चाहिए, इसलिए ये सुभाग्य पंचमी का जो पर्व है, ये सुख शान्ती खुशाल जीवन की ऐसे इच्छाओं को पूरा करने के लिए जो उर्जा क्या वशकता है उस उर्जा को पूरा करने के लिए बहुत ही शुब और सुन्दर अवसर है ये शुब तिथी दिवाली पर्व का ही एक हिस्सा होती है और कुछ इस्तानों पर दिपावली के दिन से नववर्ष की शुरुवात के साथ ही स्वभाग्य पंचमी को व्यापार और कारूबार में तरक्की और विस्तार के लिए बहुत ही शुब मना जाता है स्वभाग्य पंचमी पर शुब और लाब की कामना के साथ भगवान गणेजी का स्मरण किया जाता है सो भागे पंचमी पूजन के दिन प्राते काल स्नान इत्यादी से आप निवरत हो भगवान सूर्य को जलाविशेक करें यानि जल का अर्ग दें तत पस्चात शुब मुरत में विग्रे में भगवान शुब और गणेजी की प्रतिमाओं को स्थापित करना चीए यानि उनकी म बगवान शिवजी को भस्म बिलवपत्र धटूरा सफेद वस्त्र अर्पित कर पूजन करें गणेजी को मोदक का भोग लगाए और पर दूद के सफीद पकवानों का भूग लगाएं इसके बाद में इस विशिष्ट मंत्र से गणेजी का आवान करें मंत्र इस प्रकार है लंबो दर्म महा कायम गजवक्तरम चतुर बुजम आव्याम म्यहम देवं गणेश सिद्धी दायकम इस प्रकार से भगवान का आवान के रूप में और इनकी पंचोब चार से पूजन करें फिर माता को कुमकुम लाल चंदन शहद रक्त पुश परपित करें और फिर इस बहुती विशिष्ट मंत्र की ग्यारा माला आज के दिन से शुरू करें और नित्य करते रहें तीन महने तक अगर आप ऐसा सफलता पूर मंत्र फिरते समझते हैं तो यह आज से आप साधना शुरू कीजिए और इसका अपने जीवन में चमतकार देखें ऐसे ही काम बनते बनते बिगड़ते हों या फिर आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो अपने भविश्य और करियर को लेकर निर्ने शमता आपकी बहुत ज गणे जी को दो लड्डू वेशन के घी का दीपक 21 दुर्वा अर्पित करते वे कुछ दिन पांच माला इस पहुत ही विश्यस्ट मंत्र का जाब करें पहुत ही जल्दी समझ्याओं सा बहारा जाएंगे इसमें कोई भी संदे नहीं चुब मंत्र आपको जब करना ध्यान से समझेंगा बहुत इविश्यस्ट मंत्र है मंत्र श्प्रकार है大उ मांकर मंत्र एक कर रष्यवान या और भौन जी करपा के पात्र बनें ऐसी दर्शिर को आजाएंगवान शीवजी का आवान कर उनका पंचोब चार से पूजन करे Hey वहीं सब्कार करें इसके बाद आप बहुती विशिष्ट मंत्र की साधना शुरू करें आज की दिन और उससे अपने जीवन में चमतकरिक परिवर्तन लाएं तो जिस मंत्र का आज से साधन करना है वो इस प्रकार ध्यान से समझेगा ओम रीम श्रीम ठम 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 नमो भगवते मं सर्व कार्याणी साधे साधे माम रक्ष रक्ष शिग्रम माम धनिनम कुरू कुरू फट श्रियम देही प्रज्याम देही ममा पत्यम निवारे निवारे स्वाहा तो इस शिव मंत्र को आप फिर से समझेगे मंत्र स्प्रकार है इसका विधान समझे विधान इस प्रकार है कि शिव मंदिर में आज आप जाए पांच य त्रिदल बिलुपत्र ले कर जाए प्रत्य के बिलुपत्र को हाथ में रखें 27 बार इस मंत्र का जाब करें फिर उस बिलुपत्र को शिवलिंग पर अर्पित कर दीजिए ऐसे आपको पांचों बिलुपत्र अर्पित करने 27-27 जाप के बाद बहुत ही जल्दी यानि कुछी दिनों में आप स्वयम को सभी समश्याओं से बाहर आते हुए देखेंगे और जीवन में अमोग शिव करपा का अनभव भी करेंगे इसके बाद में आज आप भगवान गणेश जी और धूप दीप से आरती करें और अपने द्वार के दोनों और यानि आपका जो घर है उसके मुख्य द्वार के दोनों और स्वास्तिक का निर्मान करें भगवान को प्रशाद अर्पित करें समस्त लोगों में वित्रित करें स्वयम भी ग्रेंड करें आज की दिन कुछ विश शिव जी पर अर्पित करें गणेजी को अपने मन की बात कह दें आज की दिन तो निश्चित रूप से आपका कारे सिद्धोगा इन सब बस्तूं को अर्पित करने के बाद एसे ही एक नारियल पर काला धागा लपेट कर उसे पुरा दिन सुबह से रातरी तक पूजास्तान पर रखें और ये सारी पूजाएं करें और साय काल में उसे धागे सहीत कपूर रख कर उसके उपर उसे जला दें या आज चारम करके 11 दिनों तक ये उपाय आप करें तो घर में सुक सम्रद्धी का वातरवन आपको दिखने लगेगा नेगेटिविटी गड़ से दूर चली जाएगी ऐसे ही पकेवे मिट्टी के घड़े को लाल रंग से रंग कर उसमें जटा युक्त नारियल रखकर उसे मुख पर मोली बान दें और भैतेवे जल में प्रवाइद कर दें और आसपास अगर भैतावा जल नहीं है तो किसी मंदिर में लगे हुए पीपल के व्रक्ष के नीचे जाके रखाएं परिवार में सुक सम्रद्धी की निश्चित रूप से बढ़ोत्री होगी ऐसे जो लोग साक्षातकार में जाने वाले हैं उनको करना ये है कि पांच काली कौडी ले उन पर हल्दी का तिलक करें अपने उपड़ से आठ बार उतार कर किसी निर्धन को कुछ धक्षणा और भोजन के साथ दे दे और आश्रवार ले ले जिस साक्षातकार में आप जा में लपेड दें और धन रखने के स्तान पर उसे रख दें तो निश्यत रूप से धन की आपकी व्रद्दी होने लगेंगी तो दर्शे को मैं पंडी चंद्रशेकर शर्मा या आशा करता हूं कि आप बताये के उपायों को और पर्व की विधी विधान से नियम से पालना कर कर दो